Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one के फाइनल प्रिपरेशन के लिए full syllabus most important and expected questions की सीरीज आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। ये सवाल स्टूडेंट्स अपकमिंग एग्जामिनेशन में एज it is जरूर पूछे जा सकते हैं, इसीलिए हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ मैं आपको इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन और ट्रिक्स बताऊंगी ताकि बहुत इजीली आप सभी करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई कर सकें।
स्टूडेंट्स, पेपर वन में आपको हेल्प करने के लिए कंप्लीट कोर्स में लेकर आई हूं जिसका न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है। इस बैच की सबसे खास बात यह है कि इसमें हम आपको रोज दो से तीन लाइव लेक्चर्स के साथ पेपर से पहले हंड्रेड परसेंट सिलेबस तो कवर करवाएंगे ही, साथ ही आपकी पेपर से पहले फुल सिलेबस एमसीक्यूज और पीवाईक्यूज के साथ रिविजन भी हो जाएगी, जहां पर आपको कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताए जाएंगे जिससे इजीली आप एग्जाम में करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई कर सकते हो। फाइनल प्रिपरेशन के लिए full syllabus updated mock test भी है एंड रिवीजन के लिए फाइव थाउजेंड एमसीक्यूज भी हैं जिसमें आपको आंसर्स के साथ एक्सप्लेनेशन भी मिलती है, ताकि अगर अभी तक आपके कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो वो क्वेश्चंस के साथ में इजीली क्लियर होते रहे। तो स्टूडेंट्स, लिमिटेड पीरियड के लिए ये डिस्काउंट आपको दिया जा रहा है। आप गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉल या मैसेज करके पूरी जानकारी भी ले सकते हो। साथ ही फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट के लिए ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको लिखना है कोर्स का नाम, कंटेंट पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि बहुत से फ्री वीडियोस अवेलेबल हैं। आपको हर यूनिट में मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे एंड वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। साथ ही आपके स्टेट के अलावा अदर स्टेट्स के पीवाईक्यूज भी हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं जो कि अपकमिंग एग्जाम में आपको एज it is देखने को मिल सकते हैं। तो ये स्टूडेंट्स एक ऐसा कोर्स है जो कि इस कम समय में पेपर वन की हेल्प से आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने में मदद कर सकता है।
पहला क्वेश्चन है, which of the following are the levels of teaching. So शिक्षण के स्तर हमसे पूछे गए हैं, तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि शिक्षण के स्तर क्या होते हैं। सो, देखिए स्टूडेंट्स, टोटल तीन स्तर होते हैं शिक्षण में, जिनको कि हमारी मेंटल एबिलिटीज के हिसाब से डिवाइड किया होता है। जैसे जब हम छोटे बच्चे होते हैं तो हमारा लेवल टीचिंग का कुछ और होता है, लर्निंग का कुछ और होता है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं तो ये लेवल्स भी बढ़ते जाते हैं, ठीक है। इसी के साथ ऑप्शंस देखते हैं, primary level, secondary level and higher level, no. State, national और इंटरनेशनल लेवल, ये भी करेक्ट आंसर नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर मेंटल एबिलिटीज की बात की है। आगे तीसरा ऑप्शन है memory level, understanding level and reflective level, जो कि हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। मेमोरी लेवल होता है जहां पर हम किसी चीज को जब हम छोटे होते हैं तो रट्टा मारकर याद रखते हैं, ठीक है, रोट लर्निंग जहां पर होती है। अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है जहां पर रोट लर्निंग में जो चीजें हमने पढ़ी थी उनकी हमें समझ आने लग जाती है। और रिफ्लेक्टिव लेवल होता है कि प्रीवियस दो लेवल्स में हमने जो कुछ भी पढ़ा है उसको अब रियल लाइफ सेटिंग में यूज करने का समय आ चुका है। तो करेक्ट आंसर है option number three.
Which of the following D T H channels are meant to support and reach who do not have access to the internet? बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें आपको कुछ नहीं पढ़ना था। अगर आपने टीचिंग एप्टीट्यूड थोड़ा सा भी पढ़ा होता तो आपको पता होना चाहिए कि डी टी एच चैनल्स कहाँ पर होते हैं। डी टी एच चैनल सिर्फ और सिर्फ हमें एक ही प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाता है, that is Swayam Prabha. सो आपको एक सेकंड में इसका आंसर मिल सकता था। Which of the following is not a quadrant of Swayam? तो स्वयं एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, टीचिंग लर्निंग प्लेटफॉर्म है। इस प्लेटफॉर्म के हमारे पास चार क्वाड्रेंट्स होते हैं, जिसमें ई ट्यूटोरियल भी है। ई ट्यूटोरियल का मतलब है कि आप वीडियो कंटेंट यहाँ पर आपको मिल जाएगा, पी डी एफ आपको मिल जाएगी, पी डी एफ फॉर्मेट यहाँ पर ई कंटेंट में आता है, ठीक है। वीडियो लेक्चर्स आपको ई ट्यूटोरियल में मिलते हैं। ऑनलाइन डिस्कशन फोरम भी इसका एक क्वाड्रेंट है, लेकिन पॉडकास्ट नहीं है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि यहाँ पर हमें नॉट पूछा गया था। अब देखिए ये चार क्वाड्रेंट्स के नाम है। वीडियो लेक्चर्स, वीडियो लेक्चर्स को ही ई ट्यूटोरियल बोला जाता है। रीडिंग मटेरियल, रीडिंग मटेरियल को ही ई कंटेंट बोला जाता है। डिस्कशन फोरम को यहाँ पर ऑनलाइन डिस्कशन फोरम लिखा है। और फोर्थ क्वाड्रेंट होना चाहिए था टेस्ट एंड क्विजेस, जिसमें आपने जो भी पढ़ा है उसके आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हो, रिविजन अपनी कर सकते हो। ओके, सो ये है बहुत important question. National Assessment and Accreditation Council, जिसको नैक के नाम से जाना जाता है, it was established in nineteen ninety four. बिल्कुल सही है, नैक को उन्नीस सौ चौरानवे में एस्टैब्लिश किया गया है। किसके द्वारा? U G C, A I C T E, N C E R T या फिर डी ई सी। तो करेक्ट ऑप्शन है यू जी सी। यू जी सी की फुल फॉर्म होती है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक है। सो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने ही नैक को एस्टैब्लिश किया था। सिमिलर क्वेश्चन आपको ये भी पूछा जा सकता है कि ए आई सी टी ई ने कौन सा एस्टैब्लिशमेंट किया था। सो देखिए ए आई सी टी ई का मतलब है All India Council for Technical Education. ये भी इन्होंने एन बी ए नाम के एक इनिशिएटिव को नाइनटीन नाइंटी फोर में एस्टैब्लिश किया था, ठीक है। ये आपको चीजें याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Which of the following were the first three universities that were established during established during eighteen fifty-seven? So students, ये जो भी क्वेश्चंस है ना, आप ऐप में जाइए, ये ग्लोबल ऑनलाइन ऐप में जाइए, आपको पता चलेगा कि ये सब हमने ऑलरेडी पढ़ा भी है, ट्रिक्स के साथ मैंने चीजें याद दिलाई हैं, ठीक है, याद करवाई है, तो आप इनको रिवाइज जरूर कर सकते हो।
अठारह सौ सत्तावन की यूनिवर्सिटीज बहुत जरूरी है, हर बार पेपर में सवाल आता है। तो कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज हैं? बॉम्बे, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास, ये तीन यूनिवर्सिटीज हैं जो कि अठारह सौ सत्तावन में एस्टैब्लिश हुई थी। एंड एक सवाल ये भी आता है कि इन तीनों यूनिवर्सिटीज में कौन सा रूल फॉलो किया जाता था, तो वो भी ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ है। नेक्स्ट है teaching is what process. Teaching एक कैसा प्रोसेस है? ट्राइपोलर, यूनिपोलर, बाइपोलर या फिर मल्टीपोलर। सो टीचिंग होता है ट्राइपोलर प्रोसेस। ट्राइपोलर का मतलब है कि ये तीन चीजों पर, तीन पोल्स पर, तीन स्तंभ पर निर्भर होता है, ठीक है, त्रिध्रुवीय होता है। अब तीन स्तंभ कौन कौन से होते हैं? पहला स्तंभ है टीचर, ट्राइपोलर में पहला है टीचर, दूसरे है स्टूडेंट और तीसरा है सब्जेक्ट मैटर, कि जो हम पढ़ने वाले हैं। अब जैसे हम हैं, देखिए पेपर की तैयारी कर रहे हैं, है ना, तो ट्राइपोलर में टीचर होना भी जरूरी है। आप लोग स्टूडेंट हो तभी मैं पढ़ा पा रही हूँ, है ना। और सब्जेक्ट मैटर की हमें पता है कि हमें क्या पढ़ना है और क्या पढ़ाना है, that is your subject matter, right. Which method of teaching develops spirit of inquiry in students? कौन सा टीचिंग का ऐसा मेथड होता है जो कि स्टूडेंट्स में पूछताछ करने की भावना को बढ़ाता है? अब पूछताछ करने की भावना का क्या मतलब है? अब क्लास में अगर टीचर कुछ पढ़ा रहे हैं, स्टूडेंट्स उनसे कैसे क्वेश्चन पूछें, ठीक है, स्टूडेंट कैसे एक्टिव हों कि मुझे समझ नहीं आया, मैं पूछना चाहता हूं तो मैं कैसे पूछूं। स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी कि जांच पड़ताल करना किसी चीज के बारे में, ज्यादा जानकारी लेने की विधि को कैसे एक टीचर जो है वो स्टूडेंट्स में डेवलप कर सकते हैं। प्रोजेक्ट मेथड से, heuristic method, problem solving method या फिर लेबोरेटरी मेथड। तो करेक्ट आंसर है प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड। देखिए प्रोजेक्ट मेथड तो नहीं है, बच्चों को अगर प्रोजेक्ट दे देंगे वो चुपचाप अपने घर में प्रोजेक्ट करेंगे और हो गया, इससे क्या उनकी पूछताछ की भावना बढ़ेगी? नहीं बढ़ेगी। ह्यूरिस्टिक होता है अन्वेषण विधि। अन्वेषण विधि भी बच्चों को लर्निंग में तो हेल्प करता है लेकिन इंक्वायरी को नहीं बढ़ाता है। अब लैब में जो बच्चा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हो सकता है वो कहीं पर फंसे, टीचर से बातचीत कर सके, लेकिन स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी को ये नहीं बढ़ाता। प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड होता है कि किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम दे दी गई है या ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स को एक प्रॉब्लम दे दी गई है और उनको बोला जा रहा है कि इसका सॉल्यूशन ढूंढो, चाहे डिस्कस करो, चाहे रिसर्च करो, चाहे कुछ भी करो। तो इस वजह से बच्चों में पूछताछ की भावना विकसित होती है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है हर स्टूडेंट में होना। स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद कर रही हूँ आपको हर क्वेश्चन समझ आ रहा होगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, आपके एग्जाम के अलावा ये अदर स्टेट्स के एग्जामिनेशन में भी एज it is पूछे जा सकते हैं, तो अच्छे से इनको समझते रहिएगा। कोई भी डाउट है तो भी पूछ लीजिए। अगर पसंद आ रहा है, चाहते हो कि मैं कंटिन्यू करूं, हर स्टेट के पीवाईक्यूज ऐसे ही लेकर आऊं, तो भी आप मुझे बताइए, तब मैं इस चीज को कंटिन्यू रखूंगी।
Which of the following is first step in the research process? बहुत बार चीजें हमने पढ़ी है, रिसर्च जब करते हैं तो सबसे पहली चीज क्या होनी चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि हम रिसर्च क्यों कर रहे हैं, कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन ढूंढने के लिए हमें रिसर्च करना है। तो क्या होगा, searching source of information, no. Survey of related literature, no. Identification of broad area of research, या फिर searching for solution to a problem. तो पहला होता है ब्रॉड एरिया ऑफ रिसर्च, कि हमें ढूंढना है कि रिसर्च हम किस बारे में करें, इसको हम प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन भी बोलते हैं। ठीक है, चीजें वही होती हैं, बस पूछने का तरीका थोड़ा अलग होता है, वो फिर आपको खुद पेपर में दिमाग लगाना है, राइट। नेक्स्ट है which of the following is non parametric test. So research aptitude का क्वेश्चन है। रिसर्च एप्टीट्यूड में मैंने आपको बताया है कि स्टेप्स ऑफ रिसर्च में हाइपोथेसिस नाम का यानी कि परिकल्पना नाम का एक टॉपिक होता है। परिकल्पना को जांचा जाता है, उसका टेस्ट किया जाता है, जिसमें दो टाइप्स होते हैं, पैरामीट्रिक टेस्ट और नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट। ठीक है, so which of the following is a non parametric test. तो मीडियन टेस्ट जो होता है वो नॉन पैरामीट्रिक होता है। ठीक है, एनालिसिस ऑफ कोवेरियंस जो होता है इसको सिंपली अनोवा टेस्ट भी बोलते हैं, ये हमारा पैरामीट्रिक टेस्ट होता है। Analysis of variance, sorry covariance है ये, एनालिसिस ऑफ वेरिएंस जो है इसको अनोवा बोलते हैं, ये हमारा पैरामीट्रिक टेस्ट है। क्रिटिकल रेशियो पैरामीट्रिक टेस्ट होता है। सिर्फ मीडियन टेस्ट ऐसा है जो कि नॉन पैरामीट्रिक है। क्लास में ऑलरेडी मैंने एक लिस्ट आपको दी थी पैरामीट्रिक और नॉन पैरामीट्रिक की, उसी में से देखो डायरेक्ट क्वेश्चन ये आया था। Which of the following sequence represent the most logical sequence of doing research? Easiest question. ठीक है, रिसर्च करने के लिए कौन सा सीक्वेंस जरूरी है? सबसे पहले प्रॉब्लम होनी चाहिए। Identify identifying and defining a research problem, पहला ये भी स्टेप पहला है, आइडेंटिफाइंग अ रिसर्च प्रॉब्लम। ठीक है, सर्वे तो सबसे पहले नहीं करते हैं, रिसर्च के वेरिएबल्स को भी सबसे पहले डिफाइन नहीं किया जाता है। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन या टू में से ही कुछ होगा। ठीक है, एक हमने इस तरीके से एलिमिनेट कर दिया, कंफ्यूजन थोड़ा सा हमारा कम हो गया। आगे देखते हैं इसके बाद क्या किया जाता है। सेकेंड नंबर पे हम क्या करते हैं, हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट करते हैं। पॉपुलेशन, सैंपल सब कुछ हाइपोथेसिस के बाद होता है। ठीक है, हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट करेंगे, फिर हाइपोथेसिस को टेस्ट करेंगे और सबसे लास्ट में रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। सो आप लोगों ने जो पहली बार भी देख रहे होंगे ना ये लेक्चर, जिन्होंने इंट्रोडक्टरी फ्री लेक्चर भी देखा है ऐप में, उनको भी ये चीजें पता होंगी कि हमने डिस्कस किया है। लेक्चर नंबर वन जो था रिसर्च एप्टीट्यूड का, उसमें हमने ये पढ़ा था।
आगे है a study on the topic perception of tribal people about formal education comes under which type of research. So इसमें बोला है ट्राइबल लोगों का, ठीक है, जो जनजातीय लोग होते हैं, फॉर्मल एजुकेशन के लिए उनकी क्या सोच है, उनकी क्या धारणा है, ये अगर हमें जानना है, इस पर अगर हमें स्टडी करनी है तो कौन सा रिसर्च यूज किया जाएगा। तो ऐसे केस में हम एथनोग्राफिक रिसर्च को यूज करते हैं। एथनोग्राफिक रिसर्च जो है वो हमें कल्चरल वैल्यूज के बारे में बताता है। अब हर कल्चर में हर चीज की अलग वैल्यूज होती हैं, तो कभी भी किसी कल्चर या किसी ट्राइब के बारे में बात की है, so always go for ethnographic research. S P S S stands for what? S P S S का क्या मतलब होता है? ये भी हमारा रिसर्च एप्टीट्यूड का ही क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म है statistical package for social studies. याद ही रखना है एज it is, उसके अलावा कुछ यहाँ पर एक्स्ट्रा नहीं है। Which component enables your computer to permanently retain large amount of data? देखो कंप्यूटर में कौन सा एक ऐसा कंपोनेंट होता है, कौन सा ऐसा पार्ट होता है जो कि डेटा को, जो भी हमारे फाइल्स है, गाने हैं, फोटोज हैं, जो डेटा है उसको परमानेंटली हमारे कंप्यूटर में रहने की परमिशन देता है। सीपीयू, सीपीयू तो ब्रेन ऑफ कंप्यूटर होता है, ठीक है। रैम, स्टोरेज डिवाइस या फिर रोम। अब स्टोरेज डिवाइस में यहाँ पर मेंशन नहीं किया है कि कौन सी स्टोरेज डिवाइस। स्टोरेज डिवाइस में तो पेन ड्राइव भी आ सकती है, सीडी, डीवीडी कुछ भी आ सकता है ना, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है। कंपोनेंट बोला है तो सीपीयू भी नहीं होगा। अब बात आती है रैम और रोम की। अब रैम और रोम में जो रोम होता है ये होता है टेम्परेरी मेमोरी। ओके, सो नहीं, यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ठीक है। सो जो रोम होता है वो टेम्परेरी डेटा होता है, रैम सॉरी सॉरी रोम जो है वो परमानेंट, अरे देखो थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन हो गया, इसको आप लोगों ने ध्यान से सुनना है। यहाँ पे परमानेंट पूछा है, ठीक है। जो परमानेंट डेटा होता है वो होता है रोम, ठीक है। रोम जो है, एक बार अगर रोम डिवाइस में हम लोगों ने कोई भी डेटा स्टोर कर दिया वो परमानेंट रहता है, लेकिन रैम में जो होता है ना वो डेटा टेम्परेरी होता है जो कि डिलीट भी हो सकता है। अब देखिए कई बार हमारा कंप्यूटर है या कंप्यूटर सबके पास अगर नहीं है, मोबाइल फोन की बात करते हैं, मोबाइल फोन में कई बार क्या होता है, हम लोग कोई भी चीजें हैं जैसे कि हमारी मल्टीपल टैब्स हम अपने फोन में ओपन करते हैं, है ना, कि एक में जैसे इंस्टाग्राम चलाया, एक में फेसबुक चला रही हूँ, एक में स्नैपचैट चला रही हूँ, मल्टीपल टैब्स है, ये भी तो कहीं ना कहीं मेमोरी को कैप्चर करके रख रहा है। तो जैसे अगर हम फोन स्विच ऑफ करते हैं उसके बाद वापस ऑन करते हैं तो ये सारी चीजें हमारे उन रिसेंट टैब्स में से डिलीट हो जाएंगी, क्योंकि वो रैम में स्टोर हुई थी जो कि एक टेम्परेरी मेमोरी है। रोम होती है परमानेंट मेमोरी। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रोम। अब यहाँ पर एक होमवर्क के लिए क्वेश्चन दे रही हूँ, फुल फॉर्म बतानी है, पेपर में जरूर आएगा। फुल फॉर्म बताइए रैम की और रोम की, अगर नहीं आता है तो भी बोल दीजिए कि मैम फुल फॉर्म नहीं आती है, ताकि मैं आपको रिप्लाई करके कमेंट में ही बता सकूं, ठीक है। और जरूर और भी जानकारी चाहिए तो ये दो नंबर्स दिए हैं मैंने, इन पर व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए। Grapevine communication does not include. So grapevine communication क्या होता है? ये एक इनफॉर्मल कम्युनिकेशन होता है। अब देखो जैसे ऑफिस में या कहीं पर बातें जो इधर से उधर फैलती है ना, गॉसिप जो होती है कि मैंने आपको एक बात बताई, आपने एक और बात किसी और को बता दी, आपने किसी और को वो बात बता दी, ठीक है, टॉप सीक्रेट था, मैंने आपको बोला कि किसी को बताना नहीं है, आप ये चीजें आगे आगे बताते जा रहे हो लोगों को, तो ये होता है ये होता है ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन। अब ग्रेप वाइन तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन यहाँ पर पूछा है not include. So chain तो होता है, मैंने आपको एक बात बताई, आपने आगे बता दी, तो ये आगे बता दी, ये आगे बता दी, ये चेन बन गई, ठीक है। गॉसिप होती है जो एक फालतू की बातें इधर उधर फैलती है ना, वो ग्रेप वाइन के अंदर आती है। मेटा कम्युनिकेशन भी इसी को बोलते हैं। तो क्या नहीं है, cluster system grapevine communication का एक पार्ट नहीं होता है। तो नॉट पर ध्यान रखना था, बहुत जरूरी, नहीं तो गलत हो सकता था ये सवाल, ठीक है। आगे है, which of the following is the best advantage of choice based credit system. So C B C S, ये हमारा टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट वन का क्वेश्चन है। Choice based credit system allow करता है इंप्रूविंग क्रेडिबिलिटी ऑफ स्टूडेंट्स। क्या मतलब है? अब मान लो कि जैसे पहले होता था ना, किसी ने मेडिकल रखा है, किसी ने नॉन मेडिकल रखा है, कॉमर्स, आर्ट्स, ये अलग अलग स्ट्रीम्स होती थी। अब ऐसा नहीं है। अब मान लो मुझे मैथ पढ़ना है, मैथ के साथ मुझे हिस्ट्री में भी इंटरेस्ट है, इसके साथ मुझे इकोनॉमिक्स और अकाउंट्स भी पढ़ना है, ठीक है, साथ में मुझे I T भी पढ़ना है। तो ये चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम क्या करता है कि अपनी चॉइस के सब्जेक्ट्स हम सेलेक्ट कर सकते हैं और उसी के सारे मार्क्स जो है वो क्रेडिट होंगे। और साथ ही अगर मैं एक जगह से दूसरी जगह किसी दूसरे कॉलेज में सेकेंड ईयर में चली जाती हूँ तो मेरा फर्स्ट ईयर वेस्ट नहीं जाएगा। फर्स्ट ईयर का जो क्रेडिट स्कोर है वो मेरे एक एक बैंक बन जाता है, ए बी सी नाम का बैंक है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट। इस बैंक में वो क्रेडिट मेरा स्टोर हो जाएगा ताकि मैं जब किसी सेकेंड ईयर के सेकेंड ईयर में किसी दूसरे कॉलेज में जाऊं तो वो सारा क्रेडिट मेरा, सारे मार्क्स मेरे वहां पर ऐड हो जाएं, मुझे वापस से फर्स्ट ईयर से ना पढ़ना पड़े। तो ये है choice based credit system. Already हमने डिटेल में ये पढ़ा है, क्योंकि अभी रिवीजन सीरीज है इसलिए क्विकली आपको ओवरव्यू सा ही दे रही हूँ, ठीक है। डिटेल में चाहिए, अगेन रिपीट कर रही हूँ कि ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड कीजिए। अंकिता सूद नाम का फोल्डर है, ठीक है, अंकिता सूद नाम का फोल्डर है, वहां पर जाइए, यूनिट वाइज आपको हर टॉपिक अवेलेबल है, ठीक है। So thank you so much everyone for watching this video. मैं उम्मीद करती हूँ ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही है, आप अच्छे से हर चीज को समझ चुके हो। अगर चाहते हो कि मैं कंटिन्यू करूँ तो मुझे बता दीजिए, ठीक है। और कैसी लगी आपको एक्सप्लेनेशन, कैसा रहा सेशन, सब कुछ आप यहाँ पर मुझे अपडेट दे सकते हो। Thank you so much.